चलिए अब जो है हम लोग नेगलर रियक्शन को बहुत अच्छे से पढ़ लेते हैं ताकि अगर इससे भी कोई कुश्चन आप लोग आए तो बहुत ही आप लोग इसी डाइग्राम में पूरे नेगलर रियक्शन को समझा दूँगा और आप लोग इसी के बेस पर अपनी थ के लिए और आपको पता होना चाहिए कि कि इस को कौण से करो कर सकते हैं वह मीडियों जो होती है जिसमें अगार होती है घ्यटलिंग कर सकते हैं जो कर सकते हैं कौन सेục में जिसमें अगार, फिल्डीस, डाइजेस्ट and human serum होगा। इसमें जो अगार होगा वह bütün da distractions फिल्डीस डाइजेस्ट होगा अपका 5% और human serum होगा 20% 20 यह होगा इस में हम फिल्डीस अगर यह तिनों चीज को घ्योग कर सकते हैं अगर यह तीनों चीज नहीं यह एग योग कित्ता परसंट लेना आपको 5 परसंट तो क्लिस्टेडियम पर्फरेंजिस को ग्रोव करने के लिए आपने जो मीडियम लिया है वो मीडियम कौन सा है आपका जिसमें अगार फ्रीडिस डाइजेस्ट एन हुमन सीरम होगा 6-5-20 के परसंट में और एग योग हो थाँकी जो है आपका रेड क्या है दीख्याया है और दूसरी चीछ आपका क्या है जो यह मैंने बनाया है यह इसमें ले सकते हैं और दूसरी जो है यह यह यहांकर मेने कुछ ओप इस दिखाया है यह पिसिटी दिखाया है यह आपके गुप में वाइट कलर में दिखाया हुआ है तो यह चीज आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखेंगा अब आगे पूरे इसको समझी अच्छे से क्या कि जो नैगलर रियक्शन होती है उसमें किसी लिए यूज करते हैं क्लस्टरियम पर फ् लीमाटिक नियोमाइसिं सिलफेट क्या करेगा आपको पता होना चाहिए कि जो क्लस्टरियम पर हो क्या चीज़ यह प Alles in Parl the और दूसरे और आपका बैसे से स्वाला था उसके को इनिवीट करेगा मतलब it will inhibit the growth of other it will inhibit the growth of other eros other eros मतलब it will promote the growth of these anaerobic bacilli only अब देखो उससे क्या हुआ अब एक चीज और देखो आपको पता है जो आपकी मतलब antitoxin या toxin रिलीस करती है और वो टॉक्सिं के बेसिस पर हमने इसको आपका क्लासिफाई किया था इसके टॉक्सिंस के बेसिस तो अब क्या हुआ अब यह हुआ कि एक तरफ हमने लिया जहां पर हमने क्या किया एक तरफ यह भी कि अपका कर लश्ट्रियम पर फ्रंजस इस पीसिस है और इस पूरे प्लेट में हमने लिलेब सब्सक्राइब करें कोई अधर बेक्रिया इसमें पर फ्रंज़िए गरो करें अब इसके हाफ प्लेट में हमने एंटि टोर्च 708 और हआप्त में एंटी टोर्च नहीं लिया एका एट मतलब इसमें क्या है एंटी टोक्सिन है और आपको पता होना चाहिए इस एंटी टॉक्सिन को निट्रिलाइड करेगा कौन सा टाइप एकी जो हैलफा टॉक्सिन थी जो है configur टॉक्सिन थी वह इसको क्या कर देगा न्ट्रिलाइइज कर देगा कि जेदा क्यों permettre टॉक्सिन को तॉक सिंतने बटी टॉक्सिंद में और कोई नहीं होगी होगी मनलग इसके सुरॉणॡविंग में कोई भी ऑपेसिटी जो मैंने इधर आगे बनाया यह आपका एक टॉक्सिन था जो अलफा अलफा टॉक्सिन था वो रिलीज हो रहा था और उस अलफा टॉक्सिन उस अलफा टॉक्सिन एक उदाइम काहां करती है यहाँ पर जिसको बोलते हैं लेसितने सी च्पट ऑसधीन को करता में जो कि लीपीद है अग वह यह कि एक तरफ यह ईंटी टॉक्सिंग लिया एंतीटिक्सिंग इस इंजाइन को लैसे निसको इंभीट कर देगा यह जब लैसे इसको unbit करे का नहीं होगा तो भाफ फोस्फरल यह वाईट एपसी ऑपसीटी डिवलब फोघी यह ऑपसीटी नीपिट की tails एक इस आपशिटी यहे उस्य वाउट से और से वे म hybrid में इस पार्ट में और उपीसिटी को डैवलाब नहीं मोगी उसको और कैसे समझ सकते हो ए इसमें जो अलफा टॉक्सिन था उस अलफा टॉक्सिन ने इस निस अर्ट टॉक्सिन ओंत्राइज रैजन की प्रोसेश कई वैसे हुए और इस पार्ट में आपको पता है इस पार्ट में क्या है जब एंटीटोक्सिन नहीं है तो निटीलाइजेशन की प्रोसेस नहीं होगी जब निटुलाइज़सन की प्रोसेस नहीं होगी तो यह लसी खिंग से कणवर्ट होगा फॉस्फरिल कोणीमें डिव्यली सब्सक्राइद में मैं। मतलब लिपीड में इसली कणवर्ट हो जायेगा मिज़िली इसली में संच्वर्ण हो जाएगा यू थाउमि आपको यह जो आपका दिखाया है वेक्गरॉंड रेट कलर में दिखाया है क्योंकि इसमें होन की सीरम परजेंट है और आप लोगों पता होना चाहिए कि कलोस्टेलियम परफिर्जेस की स्पेसिस को ग्रोव कर सकते हैं इसमें इस में इसमें अगार है फिल्डीज डाइजेस यह ख़ंधया रफिक बिशिलाई डिख को क्या कर दिया रोग दिया मतलब यह सिरे प्रोमोट करेंगा ग्रोथ और इस क्लोस्टे Bitcoin उपने स्की तो इसकी ग्रोध को कुरे प्लेट मैं इकवली आप अव हमने हमें करना था कि क्या यह क रूस्तेडियम on Repeat विए फुटेंटंट नहीं नहीं हुई जब लिपीड मैं कनबर्ट हुआ अगो लिपीड जो हैCrust पाइन करती है और यह वैट ओपिसीटिस दिखाती है क्योंकि इसमें कोई भी एंटिंटॉक्सिन नहीं था तो यह आराम से कनवर्ट हो पाया कोई भी नुट्रिलाइजेशन नहीं हुआ इसका और जब यहां पर आपका क्या था इस पार्ट में हमें एंटिटॉक्सिन मिला त तो एंटी टॉक्सिन को क्या पर दिया नुट्राइज कर दिया अल्फा टॉक्सिन में और उसके नुट्राइजेशन से क्या हुआ कि यह इंजाइन ब्लोक हो गई यह कनवर्ट नहीं कर पाया इसमें मतलब लिपीड में कनवर्ट ही ही हुआ तो यहां पर ओपिस भी in a medium containing 6% agar 5% field each digest and 20% human serum or 5% egg yolk in the whole plate we are adding neomyosin salpe that will inhibit the growth of these species other aerobic species now in half of the plate we are adding antitoxin in half of the plate there is no antitoxin where antitoxins are present there would be no growth or no conversion of uh lecithin into digeryside or lipid so there would be no opacity in the species in surrounding the species and in half of the plate where no antitoxins are present no antitoxins are present that means lecithin would be easily converted into phosphory and choline and digeryside means lipid and due to the deposition of this lipid there would be white color colonies or white and the colonies would be surrounded by white color opacities so this is all about the uh negular reaction okay what is it